हे गाईस कैसे हैं आप लोग आई होब आप लोग अच्छे होगे वेलकॉन टू माई चैनल जिसका नाम है रीमा सुधिर और आज मैं दो यमी सबजी का रेसिपी बताऊंगी आप लोग को तो प्लीज आप लोग पूरे ब्लोग में बने रहेगा और देखिएगा तो मैं चलत करती हूं रुष नमक तो ठ 뭔कि थोड़े देर के लिए रख़ों गीए और उसके बाद मैं फ्राइक करूंगी इसका बीज निकाल ली यह जै इसको पीसूंगी मिक्सी मैं और प्याज ली थी दो प्याज लिहूं जो की मैं ऐसे काटी हूं और इतना प्याज लिहूं मैं और sarsu ठोड़ा जादा है जादा डालना पड़ता इसलिए जादा लियो मतली के लिए सब्सक्राइब चल्थ हो दीति के विजियों टाल दाल जब कि इसलिए इसने हो गया आप आहला नहीं है जो दोर्डाय तो फुरूर्ण you में पर दोटेघ कर मिनुद कर देख इसको अच्छे से तेज आंच पे इसको फ्राइ करूंगे बहुत टेस्टी लगता है मतलब लगेगा नहीं कि करेला का सब्जी ऐसे तो करेला है तो थोड़ा सा तीखा लगे गाई बट उतना नहीं लगता है बहुत टेस्टी बनता है आप लोग एक बार जुरू ट्राइ फीर आप लोग मुझे कमेंट किजिएगा के इसा लगाई यह इसको मैं अच्छे सेपीक मार्टी कितने अच्छे से बुना गया है और इसमें प्यास डाल दी प्यास को भी थोड़ी से इसमें भूनोंगे इसके साथ भून लेती हूं मसाला पीस ली हूं मैं प्यास और जितने मसाले थे इसको सरसो जो डाली हूं इसको मतलब मैं थोड़ा दरदरा करके पीस ली हूं मैं ही जादा नहीं की हूं मैं और यहां पर प्यास डाल दी मैं पहले प्यास को हलका भून ली और इसके बाद सारे मसाले डाल दी हूं इसको अच्छे से भूनोंगी ताकि अच्छे से पक जाए मसाला मसाला भूना गया इसमें नमक डाल देती हूं नमक डाल दी इसके बाद जो करेला भून के रखे थी करेला प्यास इसको डाल दी इसमें थोड़ी देर तक बस दो मिनट तक इसको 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 उतार दूंगी बस बन गया मेरा करेला का सबजी आप लोजरूर बताएगा कैसा लगा यह रिसीपी करेला का देखे बहुत टेस्टी बना है बहुत टेस्टी और आलू का भी सब्जी बना रही हूं तो आलू चोटा आलू में ली हूं इसको मैं छील के ऐसे तрीका है, इसमें ज्यादा भी नहीं है और इतना प्याज ली हूं में तो्ब जरच जनहीं और अध्रता में को मरी रखे यह लिए 추천 जितने मसाले हैं सब कुछ डाली हुँ मैं जीरा धनिया मतहरा मिर्च भी दाली हूं छोड़ी डाल मिर्च अप्वावन के लिए felt के लिए बस कर देए अब इसको अच्छे से मिलाती हूं देखें I a tunnels डाल दी हल्दी डाल दी सारे मसाले डाल के अच्छे से मिलाओंगी सोरह सदनिया पॉडर इसमें ज्यादा लगता है अब इसको अच्छे से मिला लेती हूं जाओ थोड़ी से मिर्च पॉडर अच्छे से इसको देखे इसको अच्छे से मिला रही नमक भी डाल देती हूं नमक आप अपने हिसाब से डाल सकते हैं आप जितने सब्जी बनाया उतने हिसाब से आप डाल सकते हैं नमक और थोड़ी सी तेल डाल दी इसमें बस अब इसको मिला कर देखे देखने में कितना अभी देखने में कितना टेस्टी लग रहा है बनने के बाद और टेस्टी यमी देखने में लगेगा तो आप लोगों मैं देखाती हूँ इसे कैसे बनाएंगे और फोरन मैं में ली हूँ पाज फोरन और तिछ पत्ता तेल को गरम कर ली थी मैं गैस पर से उठार दी हूँ मतलब फोरन को नहीं जलाना है और इसके बाद जो मिक्स करके रखी हूँ आलू मसाला सब इसको डाल देती हूँ इसमें यह भी सबजी बहुत टेस्टी बनता है आप लोग इसे भी एक बड़ किजिएगा दोनों करेला और अलूर दोनों का सबजी आप लोग ट्राइ किजिएगा और मुझे जरूर बताएगा कि कैसा लगा यह सबजी और जो लोग मेरे चैनल के नए जूड़ रहे हैं प्लीज मेर के चैनल कर सब्सक्राइब किए लाइक किजिए और कमेंट किजिए और इसमे पानी डाल दी अब इसको चार सी टी लगाऊंगी बस आप जितना मतलब इसमें पसंद करते हैं पानी तरी उतना रख सकते हैं मॊं garbage कुज ज्यादा पसंद दें से लिए थोड़ा से देखे सबजि मेरा बन गया बहुत टेस्टी बना एंद दिखने में बहुत टेस्टी लग रहा है खाने में भीथ हमार कि क्यों में काफी बहुत ज़रूत लगता है तो आप जरूँछे एगा और कैसा लगा यह recipe आप लो जरूर मुझे बताएगा अब प्लीज प्लीज आप लो मेरे चनल को subscribe कीजिए, like कीजिए, comment कीजिए